प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है दमोह जिले की चिट्ठी। आलेख अनिल जैन, वाचक स्वर संयुक्ता बैनर्जी। दमोह बीना रेल खंड पर ट्रेनों के बढ़ते दबाव को कम करने के लिए तीसरी रेल लाइन बढ़ाने का काम तेजी से चल रहा है। दो किलोमीटर लंबे इस रूट पर काम 2024 में पूरा होना है। वर्तमान में दमोह से कटनी के बीच 90 फीसदी काम पूरा हो चुका है। अब केवल बांदकपुर से घटेरा तक 14 किलोमीटर तक का तीसरी लाइन का काम होना बाकी है। दो किलोमीटर लंबी इस लाइन पर कुल 316 पुल बनने हैं, जिसमें 12 बड़े, 26 मध्य और 278 छोटे पुल हैं, जिसमें अधिकांश का काम पूरा हो चुका है, जबकि बड़े पुल अभी निर्माणाधीन है। मॉडल रेलवे स्टेशन पर आने जाने वाले यात्रियों को अब आगामी महीनों में तेज धूप या बारिश में खुले आसमान के नीचे खड़ा नहीं होना पड़ेगा। अमृत भारत योजना के तहत प्लेटफॉर्म नंबर एक और दो पर करीब 200 मीटर से अधिक तीन शेड बनाए जाएंगे। दमोह जिले के सरकारी स्कूलों में अध्ययनरत कक्षा छठवीं और नवीं के विद्यार्थियों को साइकिल के लिए शासन द्वारा राशि जारी कर दी गई है। इस योजना के तहत जिले में कक्षा छठवीं के तीन हजार चार सौ सतहत्तर और कक्षा नवीं के आठ हजार पाँच सौ चौंतीस छात्र छात्राओं के खाते में राशि डाल दी गई है। साढ़े चार सौ विद्यार्थियों के खाता नंबर गलत या अन्य त्रुटि की वजह से उनके खातों में राशि नहीं पहुंच पाई। इस बार शासन द्वारा प्रत्येक बच्चे के खाते में चार हजार पाँच सौ रुपए की राशि डाली गई है। फटेरा कला स्कूल के सहायक शिक्षक काशीराम ठाकुर ने अपनी डेढ़ एकड़ जमीन बेचकर अपने निवास ग्राम हिंगवानी में एक एकड़ जमीन खरीदकर हाई स्कूल बनाने के लिए सरकार को दान की। सरकार ने उस जमीन पर हाई स्कूल बना दिया, जिसमें आज लगभग 100 से अधिक विद्यार्थी पढ़ रहे हैं। दरअसल गांव में मात्र मिडिल स्कूल तक ही शिक्षा थी। आगे की पढ़ाई करने के लिए विद्यार्थियों को गांव से 15 किलोमीटर दूर जाना पड़ता था। ऐसे में कई अभिभावक अपने बच्चों की पढ़ाई ही छुड़वा देते थे। इस दर्द को हिंगवानी गांव के निवासी सहायक शिक्षक ने समझा और उन्होंने ही गांव में जमीन खरीदकर सरकार को दान कर दी, जिस पर स्कूल बनाया गया। पाँच सितंबर शिक्षक दिवस पर जिले के दो शिक्षकों को महामहिम राज्यपाल द्वारा सम्मानित किया गया। पटेरा विकासखंड की प्राथमिक शाला बमुरिया की शिक्षक संध्या तंतुवाय और विकासखंड बटियागढ़ की ईपीएस माध्यमिक शाला पांढाझीर के विमल कुमार पटेल को सर्वश्रेष्ठ शिक्षक के रूप में सम्मानित किया गया। इस दौरान शासकीय नवीन माध्यमिक शाला लिधौरा के शिक्षक माधव पटेल को राज्य स्तरीय शिक्षक संगोष्ठी में तृतीय स्थान प्राप्त करने पर सम्मानित किया गया। महिला अपराधों पर अंकुश लगाने पर और पीड़ित महिलाओं को तत्काल मदद उपलब्ध कराने के लिए जिले के सभी पुलिस थानों में ऊर्जा महिला हेल्प डेस्क शुरू की गई है। इन हेल्प डेस्क में तैनात महिला पुलिस अधिकारियों के लिए पुलिस मुख्यालय द्वारा पर्याप्त संसाधन उपलब्ध कराए जा रहे हैं।
टीबी के मरीजों के लिए स्वास्थ्य विभाग द्वारा निक्षय मित्र योजना शुरू की गई है। इसके माध्यम से टीबी के मरीज को समाज सेवकों के द्वारा गोद लिया जाता है और उन्हें पोषण आहार से संबंधित एक बास्केट दी जाती है। इससे मरीज अस्पताल में इलाज और पोषण आहार से जल्द स्वस्थ हो जाते हैं। नरसिंहगढ़ के पास गुजरी सोनार नदी पर तेरह करोड़ की लागत से एक ओवरब्रिज बनाया जाएगा। इसके लिए टेंडर प्रक्रिया चल रही है। ये ब्रिज नरियावी मंगोल मार्ग पर बनाया जाएगा, जिससे आवागमन की सुविधा सुलभ हो सकेगी। मंगोला के विद्यार्थी सुदूर स्कूल जाने के लिए नदी को नाव से पार करते थे। इसको संज्ञान में लेते हुए सरकार ने यहां पुल मंजूर किया है। जिले में इन दिनों गिद्धों की चहलकदमी देखने को मिल रही है। खासकर तेंदुखेड़ा क्षेत्र में गिद्धों की संख्या ज्यादा बताई जा रही है। यहाँ के कुछ गांव के आसपास गिद्धों के झुंड उड़ानें भर रहे हैं। ये क्षेत्र नौरादेही अभ्यारण्य से भी जुड़ा हुआ है। यहाँ पर 300 से अधिक गिद्ध होने का दावा वन विभाग की ओर से किया जाता रहा है। वन विभाग के अधिकारियों के माने तो पहले यहाँ गिद्धों की संख्या कम थी, लेकिन अब इस प्रजाति के संरक्षण के लिए मुहिम चलाई जा रही है, जिसका असर अब देखने को मिल रहा है। पिछले दिनों एक निजी अस्पताल में रोटरी क्लब के द्वारा एक रक्तदान शिविर लगाया गया, जिसमें 10 यूनिट रक्त एकत्रित किया गया। जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।